बच्चों, आज हम लोग पार्ट सिक्स को शुरू कर रहे हैं एक अमेजिंग मोटिवेशन के साथ, यू कैन डू. बेसिकली जो बच्चे पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं उनको मैं बता दूं कि हम लोगों ने मिल करके यूट्यूब पर एक बैच शुरू किया है फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसका हेडिंग रखा है हमने यू कैन डू। इस बैच का मतलब क्या होता है समझा देता हूँ। AMU जो 9th entrance का एग्ज़ाम होता है जनरली, उसमें लैंग्वेजेस के पोर्शंस को लेकर के बहुत ही ज़्यादा बच्चे परेशान होते हैं और जो बच्चे मात खाते हैं वो भी लैंग्वेजेस में ही खाते हैं, ठीक है। एक एक नंबर से उनका सिलेक्शन होने से रुक जाता है। इसी वजह से जो है हमने सोचा कि बहुत ही बच्चे ऐसे हैं कि जो अपनी फ़ीस, एक बच्चे तो मेरे पास एक बच्चा कमेंट किया था, उसका नाम मैं रिवील नहीं कर सकता, जिसने अपनी फ़ीस अपने कज़न से उधार लेकर भरा है। फ़ीस जानते हो कौन सा फ़ीस? फॉर्म भरने के वक्त जो फीस लगता है वो वाला, यानी कि 500-400 रुपया जो लगता है। अब बताइए वैसा बच्चा कहाँ से कोई अफोर्ड कर सकता है कोर्स? तो उनके लिए हम यहाँ पर खड़े हैं। देखो बच्चों, तुम निराश मत होना, जो चीज़ें मैं इस सीरीज़ में तुमको दिया हूँ, ठीक है, तो उन चीज़ों को पढ़ कर जाओ, इंशाअल्लाह तुम्हारा लैंग्वेजेस को पोर्शन को लेकर के कोई सवाल नहीं रहेगा, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें, Grammar पोर्शन हो गया या फिर कुछ लैंग्वेजेस पोर्शंस होते हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग इन सीरीज़ में जितना हो सके उतना हमने कवर अप किया है, कम टाइम में जितना अच्छा से अच्छा हो सके वो देने की हमने कोशिश करी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने आपको इसको अटेम्प्ट कैसे करना है कि अगर आप ये पहली बार देख रहे हो तो पहले जाओ प्लेलिस्ट में, डे वन होगा, फिर हम part two, part three, part four ऐसा करके क्वेश्चंस पूरे रिवील होंगे यहाँ पर, या फिर हम बोल सकते हैं कि एथी में लगवा दिया हूँ मैं प्लेलिस्ट में, पूरे series wise part one, part two, part three, part four, part five, part six ऐसे करके लगा हुआ है, ठीक है। तो वो जाओ उनको देखो, बहुत सारे Grammar पोर्शंस को मैंने आसान भाषा में समझाया है, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू सारे को, ठीक है, इन सभी को। एक बच्चा संधि के बारे में बोल रहा था, इंशाअल्लाह संधि का कॉन्सेप्ट और अलंकार का कल सिखा दूंगा, और ऐसा अलंकार और संधि सिखाऊंगा ना जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे, देखते हैं आंसर मारोगे अलंकार और संधि के क्वेश्चंस को, ठीक है। तो कल वो सिखाऊंगा, आज नहीं, ठीक है। तो अटेम्प्ट कैसे करना है आपको, जो भी कोई भी रिटर्न चीज़ मैं आपको नहीं देने वाला हूँ, ठीक है, पीडीएफ नोट्स फोट्स कुछ नहीं देने वाला हूँ मैं आपको। क्या देने वाला हूँ, सिर्फ अपने मुंह से बोलने वाली बोली, यानी कि सिर्फ मैं आपसे जो भी बोलूँगा Grammar पोर्शंस उसको आपको नोट्स डाउन करना है, या फिर हो सके तो उन Grammar पोर्शंस को अपने दिमाग में ऐसे बिठा लो कि कभी मत भूलो, ठीक है, तो भी ठीक है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है और जो क्वेश्चंस मैं कराऊँ उन क्वेश्चंस को, आंसर्स को ध्यान में रखना है, ठीक है, बस इतना कुछ कर लीजिए आपका लैंग्वेजेस में इंशाअल्लाह हम ये ऐसी लेकर चले हैं कि एक हम बोल सकते हैं कि एवरेज लेकर चले हैं कि इस सीरीज़ से बच्चों को 20 प्लस क्वेश्चंस लैंग्वेजेस में करने के लिए हेल्प मिलने वाली है। ठीक है, तो आप लोग इसको बहुत अच्छे से करेंगे। देखो सबसे पहला क्वेश्चन है नज़्म शबनम के शायर कौन है? तो देखो नज़्म शबनम के शायर होते हैं रोश सिद्दीकी। अब देखो मैं बार बार देख रहा हूँ कि AMU के एग्ज़ाम का पेपर मैंने देखा था प्रीवियस टेन इयर्स का, बहुत सारे जगह पर अवेलेबल है। तो जब मैंने देखा तो मुझे पता चला कि हर साल एगो ना एगो क्वेश्चन घुसेड़ देता है, किस चीज़ को लेकर के, शायर को लेकर के, या फिर इसके लेखक कौन है, इसके राइटर कौन है चैप्टर के। तो मैं सोच रहा हूँ क्या कि चैप्टर वन से लेकर के चैप्टर ट्वेंटी तक मैं अभी आपको सारे चैप्टर्स का नाम और उनके राइटर का नाम बता दूं। हो सके तो लिख लेना, हो सके तो याद करके ही जाना, इंशाअल्लाह एक क्वेश्चन तुम्हारा बन गया AMU का। ठीक है, और ये मुझे याद है, मैं यहाँ देख कर नहीं बोल रहा हूँ कोई चीज़ें, मुझे याद है, हो सकता है बीच में कुछ कहीं अटक भी जाऊँ। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको आपके Apni zaban जो बुक है जो आपके AMU में आती है उसका चैप्टर नंबर वन से लेकर के चैप्टर नंबर ट्वेंटी टू तक बाईस चैप्टर हैं। उन बाईसों चैप्टर्स को मैं आपको जो राइटर हैं और उस चैप्टर का जो हेडिंग है वो बता रहा हूँ। ठीक है, देखो सबसे पहला चैप्टर है, हो सके तो लिख लेना इस बात को, इससे एक क्वेश्चन आने वाला है इंशाअल्लाह। ठीक है, सबसे पहला चैप्टर है तुम्हारा माँ का ख्वाब, जिसके राइटर हैं अल्लामा इकबाल। दूसरा चैप्टर है एक मज़ेदार कहानी, जिसके राइटर हैं मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। तीसरा चैप्टर है तुम्हारा नौहुई करौली, जिसके राइटर हैं पंडित रतन नाथ सरशार। ठीक है, पूरा नाम इनका पंडित रतन नाथ सरशार है। और ये जो नौहुई करौली है, इससे एक और क्वेश्चन बनता है कि ये फसाना आज़ाद से माखूज़ है। ठीक है, याद रखना, फसाना आज़ाद से माखूज़ है। और मियाँ खूजी जो है नौहुई करौली के मेन किरदार थे, ये भी याद रखना। चैप्टर नंबर फोर है लो फिर बसंत आई, जिसके राइटर हैं हफीज़ जालंधरी। ठीक है, चैप्टर नंबर फाइव है तुम्हारा हॉकी और हॉकी का जादूगर। बेसिकली ये इसका कोई राइटर नहीं है, ये एक मजमून है जिसको बहुत सारे लोगों ने मिलकर लिखा था। चैप्टर नंबर सिक्स है गुले अब्बास, जिसका राइटर है गुलाम अब्बास। चैप्टर नंबर सेवन है तुम्हारे पास दीवाली के दीप जले, जिसके राइटर हैं रघुपति सहाय फराक गोरखपुरी। पूरा नाम याद रखना, रघुपति सहाय फराक गोरखपुरी। चैप्टर नंबर एट है तुम्हारा चचा कबाबी दिल्ली वाले, जो कि एक इंशाइया है जिसको मुल्ला वाहिदी ने लिखा था। चैप्टर नंबर नाइन है तुम्हारे पास कुंदन लाल सहगल, जिसको शरोदत ने लिखा था और बेसिकली ये एक सवाने हैं। ठीक है, मुख्तसर सवाने हैं। चैप्टर नंबर मुख्तसर सवाने कहते हैं कि किसी की तरक्की के बारे में या फिर किसी के बारे में कुछ थोड़ा सा लिख देना। ठीक है, चैप्टर नंबर टेन है तुम्हारे पास शबनम, जिसका राइटर है रोश सिद्दीकी। चैप्टर नंबर इलेवन है इब्ने इंशा जर्मनी में, बेसिकली ये एक सफ़रनामा है जिसका राइटर है इब्ने इंशा। चैप्टर नंबर ट्वेल्व है तुम्हारे पास जी आया साहब, जिसका मेन किरदार कासिम था और इसके राइटर हैं सादत हुसैन मंटू। चैप्टर नंबर थर्टीन है तुम्हारे पास ख्वाब आज़ादी, जिसके राइटर हैं जिसके राइटर हैं शौकत थानवी। चैप्टर नंबर 14 है, यानी चौदहवां चैप्टर है तुम्हारा हज़रत महल, जिसके राइटर है मिर्ज़ा कोकब कद्र। चैप्टर नंबर 15 है तुम्हारा, हम्म, और हाँ, ये भी क्वेश्चन याद रखना कि हज़रत महल का असली नाम क्या था। तो देखो हज़रत महल का असली नाम मोहम्मदी बेगम था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बनता है कि हज़रत महल जो थी उनके शौहर का नाम क्या था? तो उनके शौहर का नाम था वाजिद अली शाह, ठीक है। हज़रत महल हम बोल सकते हैं कि महल के बेटे का नाम, हाँ हज़रत महल के बेटे का नाम क्या था? बिरजेस कुदर था, ठीक है। इस तरीके से एक और क्वेश्चन मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ कि रविन्द्रनाथ टैगोर को सबसे पहले नोबेल प्राइज़ दिया गया था और रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में नोबेल प्राइज़ दिया गया था। और रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल प्राइज़ किस लिए दिया गया था? तो क्योंकि उनका एक अफसानवी मजमुआ है, या फिर बोले तो उनका एक शेरी मजमुआ है। जितने भी उनके शेर हैं, कलेक्शंस उनके एक बनाए थे उन्होंने, उस शेर को उन्हें नाम दिया था गीतांजलि। उसी गीतांजलि को लिखने के आधार पर उनको आ, ये मिला था, नोबेल प्राइज़ सबसे पहले मिला था, ठीक है। इस बात को याद रखना। चैप्टर नंबर 15 है तुम्हारे पास, बेसिकली ये एक सफ़रनामा है, आई थिंक, क्या दुनी उसका हेडिंग है मुझे याद नहीं आ रहा है, जिसके राइटर है गांधी जी। सफ़रनामा इसका हेडिंग है वतन की तरफ वापसी, हाँ इसका हेडिंग क्या है? वतन की तरफ वापसी। चैप्टर नंबर 15 है तुम्हारे पास, वतन वतन की तरफ वापसी, जिसके राइटर है गांधी जी। चैप्टर नंबर 16 है फ़िलिस्तीनी बच्चे की लोरी, जिसके राइटर है फैज़ अहमद फैज़। चैप्टर नंबर 17 है रफ़ी अहमद किदवाई, जिसके राइटर है अब्दुल माजिद दरियाबादी। चैप्टर नंबर 18 है आपका कुर्रतुलैन हैदर, जिसके कोई राइटर नहीं है क्योंकि कुर्रतुलैन हैदर बेसिकली एक मजमून बताया गया है जिसके बहुत सारे लोगों ने मिलकर लिखा था। चैप्टर नंबर 19 है ये है मेरा हिंदुस्तान, जिसके राइटर है ज़ुबैर रिजवी। चैप्टर नंबर 20 है आपका बच्चे, जिसका राइटर है पतरस बुखारी। और ये याद रखना कि ये जो बच्चे हैं ना बेसिकली ये भी एक इंशाइया है। चैप्टर नंबर 21 है तुम्हारा लालच, जिसके राइटर हैं राम आसरा राज। इसको याद करने का एक ट्रिक मैंने बनाया था कि देखो चैप्टर नंबर class 6 में तुमने पढ़ा होगा कि राम जी जो थे उन्होंने अपने बाप के वादे को पूरा करने के लिए, दशरथ जी के वादे को पूरा करने के लिए वो लालच नहीं किए बल्कि वो वनवास चले गए। वो राज की लालच नहीं किए और वो वनवास चले गए। तो जो लालच नहीं करता है ये कहते ही आपका दिमाग में वो राम आ जाना चाहिए नाम, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग लालच जैसे सुने तो राम आसरा राज हो जाता है, ठीक है। तो चैप्टर नंबर 21 है आपका लालच, जिसका राइटर है राम आसरा राज। और चैप्टर नंबर 22 है मेहमान, जिसका राइटर है मुमताज़ मुफ्ती। पूरा बता दिया मैंने, इसमें से एक क्वेश्चन इंशाल्लाह आने वाला है, तो हो सके तो इसको लिख लो, याद कर लो, जो करना है कर लो, ठीक है। तो चैप्टर नंबर 6 को हम लोग शुरू करते हैं अब वीडियो को। सबसे पहले क्वेश्चन दिया हुआ है नज्म शबनम के शायर कौन है, तो इसका सही राइटर क्या हो जाएगा? रोश सिद्दीकी। अल्लामा इकबाल किसके राइटर हैं? तो आपके चैप्टर नंबर 1 है माँ का ख्वाब, उसके राइटर है अल्लामा इकबाल।
ये राक गोरखपुरी इतना भी नाम दे सकता है ये, तो ये किसके राइटर हैं आपके? दिवाली के दीप जले, चैप्टर नंबर सेवन है आपका। चैप्टर नंबर फोर है आपका लो फिर बसंत आई, जिसके राइटर है हफीज़ जालंधरी। तो इस शबनम का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए रोश सिद्दीकी। आगे लिखा हुआ है लफ्ज़ शबनम के क्या माना है, तो शबनम के माने होता है ओस। सवेरे सवेरे उठते हैं तो खेतों में जाते हैं तो नहीं देखते हैं पैर में पानी लग जाता है पूरा, या फिर या फिर हम बोल सकते हैं कि ठंडी के दिनों में हम लोग मैच खेलने नहीं जाते हैं, पूरा गार्डन भींगा रहता है, उसी को ओस कहा जाता है, ठीक है, उसी को ओस कहा जाता है। आगे लिखा हुआ है लफ्ज़ गौहर के माना बताइए, तो गौहर का माना होता है मोती। क्या होता है? मोती, सही हो गया। यहाँ लिखा हुआ मिसरे को मुकम्मल कीजिए, तो क्या ये तारे हैं जो, तो देखो यहाँ पर सिंपल समझने की बात है, क्या ये तारे हैं जो ज़मीन पर उतर आए हैं? तो ज़मीने पर न तारा उतरेगा, आसमान से, आसमान में कैसे उतर जाएगा? नदी में तो उतरेगा नहीं, मैदान में भी उतर सकता था, ये भी हो सकता था ऑप्शन सही, लेकिन आपके बुक में दिया हुआ है ज़मीन, ठीक है। तो क्या ये तारे हैं जो ज़मीन पर उतर आए हैं? ठीक है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए ज़मीन। आगे लिखा हुआ है शायर को किन किन चीज़ों पर शबनम का गुमान होता है, ठीक है। तो बेसिकली ये कहना चाह रहा है कि शायर जो है शबनम को किन किन चीज़ों से कंपेयर करता है, तो तारों से भी कंपेयर करता है यानी कि स्टार्स से, मोती से भी कंपेयर करता है, हीरे से भी कंपेयर करता है, यानी कि शायर ने जो है शबनम उसको जो है उसने बहुत सारी चीज़ों से कंपेयर किया है, इन तार इन तीनों चीज़ों से कंपेयर किया है, इसी वजह से यहाँ ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा, ये सभी आंसर, ठीक है, ये वाला। आगे लिखा हुआ है खूबसूरत का इस्म क्या होगा? खूबसूरती। बेसिकली ये एक भाववाचक संज्ञा हो जाएगा जिसको हम लोग एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं, ठीक है, तो खूबसूरती। आगे लिखा हुआ है शबनम, हाँ एक और याद रखना, शबनम संज्ञा के तुम्हारे पांच भेद होते हैं, ठीक है। आगे लिखा हुआ है शबनम दौर से किसकी, ये गलत लिखा हुआ है, शबनम दूर के, सही लिखा हुआ है, शबनम दूर से किसकी मानिंद दिखाई देती है? तो वो मोती के मानिंद दिखाई देती है। भाई जिससे कंपेयर करेगा उसी के तरह में दिखाई दिया देगा। तो तीन चीज़ों से तो कंपेयर किया है उसने, मोती से, हीरा से और सितारा से, ठीक है। तो यहाँ पर मोती ऑप्शन आ गया, इसी वजह से ये सही हो गया, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा मोती सही। अगले लोग लफ्ज़ कहकशां के क्या माना है, तो इसका मतलब होता है सितारों का झुरमुट। बेसिकली बहुत सारे सितारे आपको दिखते हैं ना आसमान में, उनको एक साथ कहकशां कहा जाता है, ठीक है, तो वो होता है सितारों का झुरमुट। आगे लिखा हुआ है यहाँ मोतियों का झुरमुट क्या होगा, बहुत सारे मोती एक साथ रखे हो तो वो मोतियों का झुरमुट हो जाएगा। गौहर का झुरमुट क्या हो जाएगा, गौहर का मतलब होता है हीरा, एक कीमती हीरा, ठीक है। तो गौहर का झुरमुट का मतलब क्या हो जाएगा, बहुत सारे कीमती हीरे एक साथ रखे हुए हैं। शबनम का झुरमुट का मतलब क्या हो जाएगा कि बहुत सारे ओस खेत में गिरे पड़े हैं, उस शबनम का झुरमुट हो गया। तो कहकशां का मतलब होता है जनरली सितारा, तो एक साथ हम लोग क्या कह देते हैं कहकशां को, सितारों का झुरमुट।
आगे लिखा हुआ है सूरज की गर्मी से शबनम की बूंदें गायब हो जाती हैं, ठीक है, यानी कि अगर सूरज उगता है तो ओस पूरा गायब हो जाता है खेत से, सिंपल सी बात है। अगर लफ्ज़ सेहरा के क्या माना है, सेहरा के माने होता है जंगल, सेहरा के माने क्या होता है, जंगल। आगे लिखा हुआ है शबनम के अलावा और किस किस को अपना वतन प्यारा है। देखो सर, शबनम के अलावा फूलों और कलियों को, ठीक है, याद रखना, आपके मेंशन है कहानी में ही, फूलों और कलियों को, ये सब भी हो सकता था, पेड़ और पौधों, चरिंदों परिंदों, मुझे उससे मतलब नहीं है। NCERT क्या बोलता है, थोड़ा सा फोकस किया जाता है इस बात को लेकर के, क्योंकि वो लोग है ना NCERT के आगे एकदम पागल हो जाता है सब AMU वाला, होता है ऐसा ना, NCERT में आम की जगह इमली लिख दिया है ना तो हम लोग इमली को भी आम मान लेंगे, ऐसा सिचुएशन क्रिएट कर देता है सब। इसी वजह से क्या आंसर हो जाएगा, फूलों और कलियों को। आगे लिखा हुआ है मिसरे को मुकम्मल करिए, अपने डैश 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 तो नहीं भूल गई रात कहीं, चैप्टर पढ़ा होगा आपने तो साफ साफ आपको आंसर दिख रहा होगा, अपने आंसू तो नहीं भूल गई रात कहीं, ठीक है, तो ये ऑप्शन नंबर बी हो गया। आगे लिखा हुआ वन में खिलती कलियों को क्या प्यारा है। भाई आप अपने घर में रह रहे हो तो आपको घर से अपना ऐथी होगा, लगा होगा, सिंपल सी बात है। तो जंगल में या फिर वन में जो चमन है आपका, वन का मतलब जनरली जंगल ही होता है, लुग़वी माना देखा जाए तो, ठीक है। तो जो वन में रहता है उसको वन ही प्यारा होगा, सिंपल सी बात है। तो कलियां कहाँ रहती हैं, या फिर हम बोल सकते हैं कि फूल वगैरह वन में ही रहते हैं जनरली, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन में खिलती कलियों को क्या प्यारा है, तो वन प्यारा है यार, सिंपल सी बात है। आगे लिखा हुआ है सफ़रनामा इब्न इंशा जर्मनी के मुसन्निफ़ कौन है। अभी मैंने आपको ऊपर बताया था कि इब्न इंशा के मुसन्निफ़ कौन है, इब्न इंशा। ये शरोदत होता अगर वाव यहाँ पर लगा होता, अगर वाव यहाँ पर लगा होता तो इसकी किसका राइटर हो जाता, चैप्टर नंबर 9 है तुम्हारा कुंदन लाल सहगल, उसके राइटर हैं शरोदत। चैप्टर नंबर 6 है तुम्हारा गुलाम अब्बास, गुले अब्बास, जिसके राइटर है गुलाम अब्बास। चैप्टर नंबर 8 है तुम्हारा चचा कबाबी दिल्ले वाले, जो कि एक इंशाइया है, उसके राइटर है मुल्ला वाहिदी, ठीक है। ये सारी चीज़ें याद कर लेना। लफ्ज़ फ़रोकश होना के क्या माना है, क़याम करना। फ़रोकश होना का मतलब क्या होता है, क़याम करना, यानी कि एक जगह ठहर जाना, उसको कहते हैं फ़रोकश होना। अगले एक बार लफ्ज़ फ़ैज़ के क्या माना है, तो फ़ैज़ का मतलब होता है फ़ायदा, ठीक है, याद रखना हमेशा, फ़ैज़ का मतलब फ़ायदा। इब्न इंशा कहाँ गए हुए थे, वो जर्मनी गए हुए थे, चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको याद होगा। इब्न इंशा कहाँ गए हुए थे भाई, तो जर्मनी गए हुए थे। आगे लिखा हुआ है टैक्सी ड्राइवर कहाँ का रहने वाला था, तो जर्मन, इंग्लैंड, ठीक है, सही आंसर क्या होगा, इंग्लैंड का रहने वाला था। टैक्सी ड्राइवर कहाँ का रहने वाला था, इंग्लैंड का। आगे लिखा हुआ है इब्न इंशा ने अपने किस गंजे दोस्त का जिक्र किया है, तो मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी का जिक्र किया है, ठीक है। इब्न इंशा ने अपने किस गंजे दोस्त का, गंजा कहते हैं टकला को, ठीक है, तो किस गंजे दोस्त का जिक्र किया है, तो मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी का। <laughs> चलो बाद में सुना दूंगा। लफ्ज़ मायूस के क्या माना है? तो मायूस का मतलब होता है सर ना उम्मीद हो जाना, ना उम्मीद हो जाना, यानी कि हम देखते हैं कि मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो मैं मायूस हो जाता हूँ, यानी ना उम्मीद हो जाता हूँ, ये सारी चीज़ें। या फिर बहुत बच्चे एग्ज़ाम दे के आते हैं, वो यूट्यूब पर सर्च कर रहते हैं रहते हैं कट ऑफ क्या जाएगा, या फिर सर मेरा 82 आया है, 83 आया है, 85 आया है, जामिया में सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें बोलते रहते हैं। तो बेसिकली वो क्या है, अगर उनको कोई कह दिया कि 82 पर तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा तो बहुत खुश हो जाएंगे, लेकिन वही कोई कह देगा वीडियो में कि 82 पर सिलेक्शन नहीं होगा तो वो मायूस हो जाएंगे, बेसिकली नाउम्मीद हो जाएंगे, उसी को कहा जाता है नाउम्मीद होना। आगे लिखा हुआ इब्न इंशा मैवख में खातून को किस तरह खुश किया, तो हम बोल सकते हैं कि फैज़ के दो तीन अशार का तर्जमा सुना करके, ठीक है। मुझे तो थोड़ा सा डाउट लग रहा था इस पर कि इब्न इंशा को एक खातून ही दिखी खुश करने के लिए, कोई आदमी नहीं मिला है, खाली ये कर रहा है सब, खातून के खुश कर रहा है सब, सही है। तो फीस के फैज़ के दो तीन अशार का तर्जमा सुनाकर उन्होंने खातून को खुश कर दिया था, ठीक है। आगे लिखा हुआ लफ्ज़ होशियार का मुतज़ाद बताइए। तो होशियार का मुतज़ाद क्या हो जाता है? गाफिल। होशियार का मतलब वो होता है कि जो अपने काम से मतलब रखता हो, जिसको अपने काम को लेकर फ़िक्रमंद रहता हो। और गाफिल का मतलब वो होता है जो हमेशा सोते रहता है, उसको काम से कोई मतलब नहीं होता है, अपना काम जाए भाड़ में, नींद पहले रहेगा, ठीक है। तो option number A will be the right answer. आगे देखें हम लोग, इब्न इंशा का असली नाम बताइए। तो इब्न इंशा का असली नाम था शेर मोहम्मद खान। क्या नाम था उसका असली नाम? शेर मोहम्मद खान, ठीक है। मिर्ज़ा कोकब कद्र पूछा जाए तो ये आपके चैप्टर नंबर 14 है, हज़रत महल, उसी का राइटर है मिर्ज़ा कोकब कद्र। और हज़रत महल पार्क को आई थिंक पहले क्या कहा जाता था, ऐसा एक क्वेश्चन आता है, तो उसको विक्टोरिया पार्क पहले कहा जाता था, ठीक है। आगे लिखा हुआ है इस सफ़रनामे में किस जगह के सफ़र को पेश किया गया है, तो जर्मनी के जगह को पेश किया गया है बेसिकली, ठीक है। इब्न इंशा में जो सफ़रनामा है वो जर्मनी गए हुए थे इब्न इंशा ना, तो वही अपने बारे में बता रहे हैं, ठीक है। आगे लिखा हुआ है मगरिब का मुतज़ाद लफ्ज़ बताइए। देखिए मगरिब का होता है मशरिक़, मगरिब का मतलब होता है जिस साइड सूरज डूबे, और मशरिक़ का मतलब होता है जहाँ से सूरज निकले, ठीक है। इसको हम लोग पश्चिम कहते हैं, इसको हम लोग पूरब कहते हैं, ठीक है। इसको हम लोग वेस्ट कहते हैं मगरिब को, और मशरिक़ को हम लोग ईस्ट कहते हैं। इस तरीके से भी याद रख सकते हो। आगे है का ना, चलो आज के लिए इतना ही बच्चों। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक अच्छा सा कमेंट करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि वो लोग भी फ्री ऑफ कॉस्ट चीज़ों का फ़ायदा उठा सके। और इंशाअल्लाह अगले साल हम लोग जेएमआई की फुल तैयारी कराएंगे आपको एकदम अच्छे तरीके से, और बहुत सारे क्वेश्चंस तो एज इट इज़ उठ के आने वाले हैं जेएमआई में, और फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर वो भी रहेगा, ठीक है। जो भी जो भी लोग पैसे ले रहे हैं ना, उन सब का मैं एथी करूँगा या फिर उनके प्राइस को कम करवाऊँगा, यही मेरा लक्ष्य है, ताकि जो बच्चे पैसे नहीं दे पा रहे हैं ना वो भी पढ़ें। तो आप हो सकता है मेरे इस लक्ष्य को सपोर्ट करोगे।
आगे बढ़ाओगे ताकि मैं और ज़्यादा से ज़्यादा मदद कर सकूं, ठीक है। यूट्यूब से कितना आ जाता है मुझे, ज़्यादा कुछ फ़ायदा नहीं होता है। अगर मैं इसको बेचूं तो मैं आज लाख रुपया कमा सकता था, मैं अगर कोर्स बना बना करके बेचूं तो, लेकिन नहीं यार, इतना पैसा है, काम चल जाता है मेरा, ठीक है। तो इसी वजह से मैं जो करना चाह रहा हूँ उसमें आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। सपोर्ट कैसे मिलेगा तो दोस्तों को कहिए और ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, ताकि लोगों तक पहुँचाएँ, ताकि हम लोग जो पैसे दे रहे हैं वो कम से कम बच जाएँ यार, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।